कि उसको नौ हाई कारवन क्वालिटी के ब्लेड आपको में दिखा लिए कि अले को आप कवरी देख लीजी कवर कितना इसका है भी है तो हम चर्व लेकिन हमने डवल सब्सक्राइब देदी इसमें यह अब देखिए इधर एक साइड इधर एक साइड तरी उस तरीके से चल रही है और यदी इस तरह से हमारा व्लेड डैमेज हो गया तो हमारी किसान भाई को नया भीड हरीदने के अबश्रक्ता नहीं है जो किसान भाई है वो इस ब्लेड के मादम से यहां से यह तीन नट खोलेगा और ब्लेड को उल्टा कर देगा तो उसके नए ब्लेड जैसा यह काम करेगा तो इसलिए चार और चार आठ हो गए और आठ और एक नौ तो नौ ब्लेड है कोई भी चारा हो निकाल सकते हो जहां तक यह नहीं है कि यह गीला गीला चारा निकाल लें यह मशीन उस तरीके से हमने दिजाइन करवाई है कि जिससे की अमारे किसान भाई को धान की पराली हो चाहिज आठ ज maintenant कि करब हो चाहे आपकी मक्य की WHY वह उसको भी निकाल सब्सक्राइब जो यह मशीन है घरेलू को रेक्षन पर जो आम करेंशन उसमें चल जाएगी बिल्कुल सरी है अमने इसमें जो मोटर दी हुई है वह गरेलू कनेक्षन वाली दी है सिंगल प्रेस्पर पर वाइंडिंग इसमें मोटर लगी हुई है जो कि एक गंटे आप चलाते हो तो मांत त सब्सक्राइब को नमस्क्राइब मेरे नाम है पुस्पेंद्र और हमारी कंपनी है किसान पावर आइग्रो इंडेस्ट्री जो भी नदवई बरतपुर आइस्ताइब के अंदर इस्तेत हैं वाई आपने चापके टर बहुत सारी देखिए होंगी लेकिन दोस्तों आज आपको जो दिखाने वाले कुछ अलग ही है तो अलग क्या है वह आपको मैं दिखा देता हूं सब सब्सक्राइब और और यहां पर नौ पर दिये हैं यह सच्छ है या फिर कि अभए बात आता है अब हाएं क्वालिटी के बलेटी दिए हुए तो आप देख सकते हो यह बैसे आपको चार यह विलेट हमारा यह ठीके सब्सक्राइब ने यह रेकिन हमने डबल साइड धार देदि इसमें यह आप देखिये इधर एक साइड इधर एक साइड यदि वाइद अभी हमारे किसान भाई की नाइड खरीदने की आपशकता नहीं है जो किसान भाई है वह इस ब्लेड के मादम से यहां से तीन नट खोले और ब्लेड को ओल्टा कर देगा तो उसके नए ब्लेड जैसा ये काम करेगा तो इसलिए चार और चार आठ हो गए और आठ और एक नौ तो नौ ब्लेड है इसमें तो आपको अभी बताईए हमने ये प्रूब करके आपको दिखाया नहीं दिखाया है जैसे आम तोर पर हमें देखाए उसमें एक तरफ धार हो सब्सक्राइब की अगएर ना पड़ें अपने में अपको यह इसमें डुसरी बात यहां से तो खीच जाएगा ही जाएगा जाएगा लेकिन हमने इसमें जो आपको दवल रॉल्र की खुल है उब एक रॉलर आपको ऊपर दिया हुआ है और सअपक्टर होती है उनमे श्राओं इन श्राफा कोकिया हैوس जदि यदि गल्य कोई दंदा कर रहे हैं क governance आशाएन पर 2014 सब्सक्राइब सब्सक्राइब एंगोला वग्यार बोलते हैं उसको और गन्डे को भी जो है कई वार हमें निकालना होता है और कई वार हमारे राजिस्तान छितर में बात करू पश्ची में राजिस्तान में वहां पेड़ों की टैनियों से बाद्धुर्ट की लिए चारा बना जाता है तो इससे आप कोई भ प्रोडेक्शन के वारे मेरे किसान बाईयों यदि आपके पास में पांच दस बीस पसू यदि पचीस पसू चालीस पसू जितने भी पसू है ज़िया आप डेरी फार्मिंग कर रहे हैं या आप घर में यूज कर रहे हैं तो आपके एक पसू से लेके चालीस पचास पसू तक जो ये चारा निकालने की छमता रखती है एक गंटे में प्रोडेक्शन जानके आप चौंग जाओगे मेरे किसान बाईयो एक गंटे में जो खते हैं उसका लेके 800 केजी से और 1000 तक इसका गंटे में प्रोडेक्शन होता है गीले का गंटे में 400-800 केजी यह सूका चारा यह निकालने की छमता यह छोटी सी मसीन रखती है यह आपको दिख रही छोटी है लेकिन इसका काम बहुत बड़ा है छोटा पैकिट बड़ा दमाल हम इसको बोल सकते हैं सर जी इसमें काम करने के सेफ्टी फीचर क्या है उसके बारे बताएं देखिए मैंने मैंने आपको बहुत अच्छा काव कोस्चिन किया कि मेना भी इसको चलाती है घर पर नवी भी चला सकते हैं इसके लिए देखिए पहले क्या होता था हमारी जो चापकटर होती थी और भी यहां तक भी चला जाता है तो भी अंदर नहीं पहुंच पाएगा क्योंकि मेरी दूरी देखो तो यह रॉलर तक हमारा किसी भी कीमत में हाथ नहीं पूंचेगा दूसरा हमारी माता बहनों की साड़ी वगरा होती थी उनमें जो है कईवार बेल्ट वगरा में आ जाती थी लिपड जाते थे तो उसके लिए हमने सेफ्टी कवर दिये हुए चार ओड आप देख सकते हो इधर को भी आपको बैल्ट है तो हमारी यह सेफ्टी कवर दिया हुआ है जिससे कि किसान भाई या माता बहन को किसी भी प्रकार की कोई समस्या आए ही नहीं सर जी तो किसान जैसे पहले की चापटर थी वहां पर यहां जो रोलर होते थे वह भी खुले हुए होते थे यहां पर इसमें भी कवर दिया गया है यहां पर जो रोलर है वह नहीं है वह काफी अंदर है जो है यह सेफ्टी मी काफी अच्छी है इसकी और इसको प्रड़क्शन है जैसे कि सर बता रहे हैं इस मुख्ये का 800 kg निकाल सकता है इसकी जो पावर भी काफी अच्छी है और यह चारा की जाहां निकाल सकता हो हम आपको लाइब डेमो भी देंगे इसे चारा काट के आपको दिखाएंगे आपको आप मान जाओगे बास्तव में क्वालिटी है इसे आप बिजनिस के तौर पर बिजनिस तौर पर जैसे य बिजनिस भी करना चाहता है तो बहुत महेंगी हो गई तो खुछ लोग क्या करते हैं अपने घर पर जो बेश्ट होता है जो चार चार पांच एमेम की या इंची की जो मोटी टैनिया होती है उनको इसमें देखे और वह चूरा बनाते हैं चूरा बनाके बेश्ट बनाके औ पर इस तरीके से हम बिजनिस आइडिया भी इसको कह सकते हैं यह अच्छी मसीन है बलकि अगर आप इससे कुछ बड़ा बहुत बिजनिस करना चाहते हैं तो भी आप इससे कर सकते हैं और खास बात यह है कि यह पोटेवल है आप इसे आसानी से कहीं भी एकिस्तान से दूसर पर मूब कर सकते हो इसमें हमने चार पईये दिये हुए पहले जो चारा कुट्टी मशीन होती थी जो कुट्र मशीन होती थी और में सबसे वड़ी समस्य यह आती थी कि उनके लिए दस वाई-दस का हॉल जो होना आवशक है कहीं पर मोटर कहीं पर कुछ तो अभी हमने यह स है इसमें आपको तीड़ी की हमने मोटर दियु यह और यषी कोई किसान भाई को जैसे मोटर नहीं चाहिए एंजन के साथ भी मिल जातीया है और बिना मोटर के साथ भी मिल जाती जैसे किसान explicitly ह्या तर जो यह मशीर को पर है ऊसमें चल जाएगी है й। बिलकुल सरी है जी कि बात करूं तो एक साल की आपको मशीन की पूरी घरेंटी मिलती है और इसी च्हेसे कि खाई दो प्राइज क्या है इसका स्थाइज आपको पहले तो ओल ओबर इंडिया दिलेवरी फिरी है आपके आपके ट्रांस्पोर्ट तक हम लोग आपको पहुचा के देंगा आपक तो आपको मोटर के साथ में यह आपको मिलने वाली मांतर 28,000 रुपे में और जो किसान भाई को मांतर 20,000 रुपे में यह मिलने वाली उनके ट्रांसपोर्ट तक हम पहुंचा के देंगे आपको पूरी जान करें दीजेगी आपको पूरी जान करें दीजेगी आपको पहली बार आएं सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियों देखने के लिए वह बहुत भूब भूब